भारत जैसे देशों में उम्र दराज होने पर कुछ भी नया करने का रिस्क नहीं लेते हैं, जिनकी सारी ज़िंदगी काम, परिवार और घर की जिम्मेदारियों को निभाते ही निकल जाती है। और कुछ इंसान अपनी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ बेहतर और अपने मन का करना चाहता है, लेकिन वक्त और हालात उसे इसकी इजाज़त नहीं देते हैं और इंसान की ज़िंदगी आगे बढ़ जाती है। और फिर दिल के अरमान दिल के ही किसी कोने में दब कर रह जाते हैं। ज़िंदगी में बाकी बचता है तो बस एक ही लफ्ज़, काश, काश खुद के लिए किया होता, काश ऐसा कर पाते, काश वैसा किया होता। ज़्यादातर लोगों के साथ ऐसा ही होता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अरुण, आपका हमारे चैनल jeet pakki में स्वागत है। दोस्तों, आज की कहानी के किरदार के साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ। ज़िंदगी की आपाधापी में वो अपने हिस्से की ज़िंदगी जीना भूल गईं। आज आपको रूबरू कराते हैं ऐसे मॉडल से जो ज़िंदगी के अट्ठावनवें वर्ष में जागी और नई ज़िंदगी की शुरुआत की। दोस्तों, उम्र के जिस पड़ाव पर ज़्यादातर लोग जोड़ों का दर्द और हजारों बीमारियों का हवाला या बहाना देकर ज़िंदगी को जैसे तैसे गुजारने लगते हैं, वहीं ओल्ड is gold मॉडल को अपनी ज़िंदगी का लक्ष्य बनाकर अट्ठावनवें वर्ष की उम्र में पहुंचकर फिर से एक नई ज़िंदगी जीने की शुरुआत की। लोग कहते हैं कि जब जागो तभी सवेरा। लोग जिस उम्र में रिटायरमेंट की सोचते हैं, लेकिन मुक्ता ने उस उम्र में मॉडलिंग में कैरियर बनाया। दोस्तों, Mukta Singh एक आर्टिस्ट हैं। Mukta Singh के पापा की नौकरी ऐसी थी कि आए दिन उनके पापा का ट्रांसफ़र होता रहता। ट्रांसफ़र ज़्यादा होने की वजह से मुक्ता के भाई बहनों की पढ़ाई पर इसका गलत असर पड़ रहा था। जब मुक्ता के पापा ने देखा कि नौकरी की वजह से बच्चों की पढ़ाई अच्छे से नहीं हो पा रही है, तब मुक्ता के पापा ने मुक्ता का दाखिला अजमेर के एक बोर्डिंग स्कूल में करवा दिया। मुक्ता के पापा शादी को ज़्यादा महत्व नहीं देते थे। मुक्ता को अच्छी तरीके से पढ़ा पढ़ाया लिखाया गया था। मुक्ता के पापा की सोच दूरदर्शी थी। उसी ज़माने में भी वे खुली सोच रखते थे। मुक्ता के पापा चाहते थे कि उनके बच्चे आर्थिक तौर पर मजबूत बने, जिससे कि वे अपनी ज़िंदगी बेहतर ढंग से जी सकें। मुक्ता को एक लड़के से प्यार हो गया और वे उस लड़के से प्यार में पूरी तरह से बंध गईं। उसके बाद मुक्ता ने उस लड़के से शादी कर ली। शादी के बाद मुक्ता के सपने खत्म नहीं हो गए, बल्कि शादी के बाद उनकी ज़िंदगी बड़ी दिलचस्प रही। मुक्ता के पति फाइटर पायलट थे। मुक्ता के पति का ट्रांसफ़र भी उनके पिता की तरह होता रहता था। मुक्ता के पति एयरफोर्स में थे। फौजियों को ज़्यादा सैलरी तो मिलती नहीं थी। मुक्ता को उसी वेतन में घर गृहस्थी संभालना काफ़ी मुश्किल हो रहा था, क्योंकि बच्चे भी बड़े हो गए थे, उनका भी खर्चा अलग, इसलिए घर की जिम्मेदारियां ज़्यादा बढ़ गई थीं। तब मुक्ता को एहसास हुआ कि काश मैंने भी कुछ किया होता, यानी अगर अपने पैरों पर खड़ी होती तो पति को फाइनेंशियली सपोर्ट कर पाती।
इन सब के अलावा अपनी बीमार मां की देखभाल भी करनी रहती थी। मुक्ता पढ़ी लिखी थी, जागरूक थी, लेकिन इन सब वजह से किसी कैरियर को चुन नहीं सकी और ना ही फुल टाइम जॉब कर सकी। कभी कभी मुक्ता थोड़े बहुत काम कर लिया करती थी, जिससे थोड़े बहुत पैसे मिल जाया करते, लेकिन इससे गुजारा होने वाला नहीं था। मुक्ता ने फ्रीलांसर के तौर पर भी काम किया। मुक्ता ने न्यूज़पेपर और मैगजीन के लिए खूब लिखा, लेकिन मुक्ता कभी फुल टाइम जॉब नहीं कर पाई, जिससे मुक्ता को अफसोस बना रहता। मुक्ता को शुरू से ही आर्ट और म्यूजिक से गहरा लगाव रहा। ऐसे में मुक्ता ने पेंटिंग शुरू की और आइकॉनिक म्यूजिशियन के चेहरों को अपने कैनवास पर उतारा। साथ ही ग्राफिक इमेजरी के जरिए उनकी सबसे लोकप्रिय गीतों को भी शामिल किया। इतना सब करने के बावजूद मन में कुछ और एक्स्ट्रा करने की ख्वाहिश बनी रहती, लेकिन मुक्ता जीवन के चक्र में फंसी थी। वो अपने पति और बच्चों की देखभाल करती और अपनी बीमार मां को भी देखभाल करती रहती थी, जिसके चलते वो वक्त नहीं निकाल सकी और ना ही इस बारे में ठीक से सोच सकी। मुक्ता के अनुसार पहले बेबी के बाद दूसरा बेबी बहुत देर बाद प्लान किया। मुक्ता को अफसोस रहता कि अपने बच्चों को ऐसी एजुकेशन नहीं दे सके जैसी मुझे और मेरे पति को मिली थी। इसका कारण था मुक्ता के पति की सैलरी कम होना। इसलिए मुक्ता अपने बच्चों की होम स्कूलिंग पर बहुत ध्यान देती। होम स्कूलिंग के कारण उनके बच्चे वैसे स्कूल पढ़े बच्चों से ज़्यादा क्वालिफाइड हैं। उनका लड़का लंदन से लॉ की पढ़ाई करने के बाद वहीं सेटल हो गया। दोस्तों, बात करते हैं कि मुक्ता के मॉडलिंग की तरफ अधिक उम्र में मुड़ना कैसे हुआ। मुक्ता के मॉडलिंग की शुरुआत बालों के रंगने को बंद करने से हुई। मुक्ता ने बताया कि जब मैंने बाल कलर करना बंद किया तो खुद का कॉन्फिडेंस लो हुआ। मुक्ता को लगा कि वे सुंदर नहीं लगूंगी। मुक्ता की बेटी को कहना था कि अगर मम्मी बाल कलर करना बंद कर देगी तो ज़िंदगी में इंटरेस्ट लेना भूल जाएगी। मुक्ता की माँ भी उस वक्त बहुत बीमार थी, जो मुक्ता को सफ़ेद बालों में नहीं देखना चाहती थी। मुक्ता ने माँ और बेटी का दिल रखने के लिए दोनों को वायदा किया कि खुद को फिट और स्टाइलिश रखने की कोशिश करूँगी। मुक्ता स्वयं भी बेरंग सी ज़िंदगी नहीं जीना चाहती थी, क्योंकि सोसाइटी के लोग नज़रअंदाज करने लगते, इसलिए मुक्ता बहुत वर्कआउट करती और अपनी फिटनेस, ड्रेसिंग स्टाइल, हेयर हर एक चीज़ में ज़्यादा दिलचस्पी लेना शुरू किया, क्योंकि मुक्ता इस उम्र में खुद को फिट रखना चाहती थी। मुक्ता एक आर्टिस्ट हैं। इस शौक़ को पूरा करने के लिए मुक्ता ने लॉकडाउन के दौरान इंस्टाग्राम पर अकाउंट बनाया ताकि अपनी बनाई पेंटिंग को उस पर पोस्ट कर सकें। साथ ही फ़ोटो भी अपनी सोशल मीडिया पर पोस्ट करती रहती। देखते ही देखते लोग मुक्ता के लुक की तारीफ़ करने लगे और उनके फॉलोअर्स भी बढ़ने लगे। यह सब देखकर मुक्ता का आत्मविश्वास बढ़ने लगा। एक बार मुक्ता एक शादी में बालों से कलर मैच करती ग्रे कलर की साड़ी पहन कर गईं। वो ड्रेसिंग स्टाइल महफिल की जान बन गया। उसके दो दिन बाद ही उस पार्टी की पिक्चर सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दी और उस डिज़ाइनर को टैग कर दिया जिस जिस डिज़ाइनर ने उस साड़ी को डिज़ाइन किया था।
उस डिज़ाइनर ने अपनी ड्रेस पहन कर शूट करने का ऑफ़र दे दिया। इस ऑफ़र को मुक्ता ने स्वीकार कर लिया। लॉकडाउन के दौरान डिज़ाइनर ड्रेस लेकर मुक्ता के घर आए और नेचुरल लाइट में शूट किया। उन्होंने अपनी वेबसाइट पर जब मुक्ता के फ़ोटो डाले तो वहीं से चेक कर दूसरे डिज़ाइनर ने मुक्ता को कॉल किया, जो मॉडलिंग करियर का पहला ब्रेक और इस उम्र में ज़िंदगी का टर्निंग पॉइंट बना। अब तक मुक्ता बीस से पच्चीस डिज़ाइनर और ब्रांड के साथ काम कर चुकी हैं। अट्ठावनवें वर्ष में भी मुक्ता फिट हैं। वो कहती हैं कि जितनी ज़्यादा एक्सरसाइज करती हैं, हमारी बॉडी की एक्सरसाइज करने की क्षमता बढ़ जाती है। जोड़ों के दर्द से राहत और बढ़ती उम्र का असर जल्दी नहीं होता है। मुक्ता जब खुद को चालीस की उम्र वाली मुक्ता से तुलना करती है तो आज साठ पार कर रही हैं, लेकिन आज ज़्यादा फिट और एनर्जेटिक महसूस करती हैं। वो हर चीज़ खाती हैं लेकिन कम मात्रा में। मुक्ता बालों में काला रंग नहीं करती हैं। दोस्तों ने कहा कि जिनकी लाइट कलर की होती है वो सफ़ेद बाल कैरी कर पाते हैं। डार्क स्किन वालों पर सफ़ेद बाल सूट नहीं करते हैं, लेकिन मुक्ता ने सोच लिया चाहे डार्क स्किन क्यों ना हो, सफ़ेद बाल में जचूंगी। ब्लैक पैंथर मूवी में हीरोइन की मां का जिसने रोल निभाया था वो ब्लैक वुमन थी और उसके सफ़ेद बाल थे जो उस पर खूब फब रहे थे। मुक्ता को फिल्म के उस कैरेक्टर से बहुत हौसला मिला। दोस्तों, मुक्ता का अट्ठावन साल में मॉडल बनना इतना आसान नहीं था। सोशल मीडिया पर लोग अजीबो गरीब कमेंट करते थे। शुरू में एक आदमी ज़्यादा कुछ आदमी ज़्यादा निगेटिव कमेंट करते थे। एक बार एक पुरुष ने लिखा कि अगर मैंने तुझे अपने खेत में देख लिया तो हाथ पैर तोड़ दूंगा बुढ़िया। किसी और ने लिखा कि घर में बैठकर चुपचाप पूजा पाठ करो। उस वक्त मुक्ता को बहुत बुरा लगता, लेकिन वे खामोश रहीं। मुक्ता को एक बार एक महिला ने कमेंट किया कि दादी डब डब के घर में बैठने से इक्कीसवीं सदी में जिया जा सकता है। उसके जवाब में मुक्ता ने कबीर दास का दोहा लिखा, बुरा जो देखन मैं चला बुरा ना मिलिया कोई, जो दिल खोजा आप ना मुझसे बुरा ना कोई। उसके बाद उस औरत को काफ़ी बुरा लगा और वो मुक्ता से कहने लगी कि गीता पढ़ी है क्या, रामचरितमानस पढ़ा है क्या? अगर यह सब पढ़ा होता तो कबीर को पढ़ने की ज़रूरत नहीं होती। शुरू में मुक्ता को काफ़ी दुख हुआ, लेकिन अब इन भद्दे कमेंट्स पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अब जब मुक्ता को सफलताएं मिल रही हैं तो बीस से लेकर चालीस साल की महिलाएं जो यंग वुमन हैं उनसे मुक्ता को बहुत प्यार और सपोर्ट मिलता है। इन यंग वुमेन से इतना प्यार मिलता है कि जितना ज़िंदगी में आज तक नहीं मिला। यंग महिलाएं लिखती हैं कि आपको देखकर बढ़ती उम्र से अब डर नहीं लगता है। दोस्तों, कहते हैं कि हर उम्र का अपना ही लुत्फ़ है, उसके हिसाब से जियोगे तो खुश रहोगे और खूबसूरत दिखोगे। बढ़ती उम्र को छिपाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि इस उम्र में खुद को स्मार्टली कैरी करने का हुनर आना चाहिए। दोस्तों, विदा लेते हैं, फिर हाजिर होंगे jeet pakki में नई कहानी के साथ। अगर मेरी कहानी अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।